मैं Catto हूँ, आज मैं आपको दो बिल्लियों की कहानी सुनाती हूँ। दो बिल्लियों में बहुत दोस्ती थी, दोनों आपस में बहुत खेलती थी। एक दफा दोनों को खेलते खेलते रोटी का एक टुकड़ा मिला। दोनों बिल्लियाँ आपस में लड़ने लगी। एक बोली, ये रोटी का टुकड़ा मेरा है। दूसरी बोली, नहीं, ये रोटी का टुकड़ा मेरा है। दोनों बिल्लियाँ आपस में लड़ रही थी कि अचानक वहाँ से एक बंदर का गुजर हुआ। तो उसने देखा कि दोनों बिल्लियाँ आपस में क्यों लड़ रही हैं। बंदर ने जाकर बिल्लियों से लड़ाई की वजह पूछी तो दोनों ने बताया कि हम रोटी के टुकड़े के लिए लड़ रही हैं और दोनों ने सारा किस्सा सुनाया। बंदर ने बोला, बस इतनी सी बात, मैं अभी लड़ाई खत्म करवा देता हूँ। बिल्लियों ने पूछा, वो कैसे? तो बंदर भाग के गया और जल्दी से तराजू लेके आ गया और रोटी के दो टुकड़े करके दोनों पलड़ों में रख दिए। बंदर ने जानबूझ के एक टुकड़ा छोटा और दूसरा टुकड़ा बड़ा तोड़ दिया, जिसकी वजह से एक पलड़ा भारी और एक दूसरा पलड़ा हल्का हो गया। बंदर ने बोला, लो मैं अभी ठीक कर देता हूँ। और बंदर ने भारी टुकड़े में से तोड़कर खुद खा ली, जिसकी वजह से दूसरा टुकड़ा भारी और पहला टुकड़ा हल्का हो गया। फिर बंदर ने दूसरे टुकड़े से रोटी खा ली और पहला, लो अब दूसरा टुकड़ा भारी और पहला हल्का हो गया। इसी तरह बंदर रोटी तोड़ तोड़ कर खाता गया और सारी रोटी खत्म हो गई और दोनों बिल्लियाँ एक दूसरे का मुंह तकती रह गई। देखो बच्चों, हमें लड़ाई नहीं करनी चाहिए। लड़ाई करने से कुछ हासिल नहीं होता, हमें मिलजुल कर रहना चाहिए।